हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? मैं आपकी अंबिका सिंह, अकाउंट्स एजुकेटर, स्वागत करती हूँ आप सभी का Magnet Brains के चैनल पर। एक ऐसा चैनल जो आपको प्रोवाइड करता है 100% free and quality education. English medium के लिए आपको क्लास केजी से लेके class 12 तक के कोर्सेज मिल जाएंगे इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स को। और यदि हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स की बात करूँ तो क्लास सिक्स से लेके class 12 तक के सारे कोर्स फ्रीली आपको यहाँ से मिल जाएंगे हमारे अपने चैनल Magnet Brains से। बस करना क्या है, चैनल से जुड़े रहना है, चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लो, फटाफट से क्या कर दो, आज की क्लास को लाइक और शेयर भी करना है। और इसी के साथ यदि आपको ई बुक्स या E-Notes का बेनिफिट लेना है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप जाकर चेक कर सकते हैं और इसका भी बेनिफिट आप आराम से ले सकते हैं। CBSE बोर्ड के कोर्सेज हम कवर कराते हैं आपको, और इसी के साथ स्टूडेंट्स हम आपको अदर स्टेट बोर्ड के कोर्स भी कवर कराते हैं, जैसे कि दिल्ली, बिहार, यूपी, एमपी, राजस्थान बोर्ड, सारी इतने सारे जो स्टेट्स है ना, यहाँ के भी कोर्सेज मिल जाएंगे। तो यदि कोई स्टूडेंट्स है इन स्टेट से बिलोंग करता है तो वो भी हमारे यहाँ से बिल्कुल फ्री में कोर्सेज देख सकता है, वो भी पूरी एकदम डिटेल वाले, क्योंकि भाई Magnet Brains आपको कंप्लीट एजुकेशन प्रोवाइड करता है, कंप्लीट ऑर्गेनाइज्ड तरीके से कोर्स आपको प्रोवाइड करता है। ऐसा नहीं है कि बाकी चैनल्स की तरह किसी भी चैप्टर का पहला टॉपिक पढ़ा दिया, दूसरा तीसरा छोड़ दिया, चौथा पढ़ा दिया, फिर छोड़ दिया, फिर ऐसे नहीं करते। सारे टॉपिक सीक्वेंस में एक पूरा फॉर्मेट फॉलो करते हुए हम आपको सारी चीजें व्यवस्थित तरीके से प्रोवाइड करते हैं। यदि देखना है तो यूट्यूब चैनल पर देख लो, पूरी प्लेलिस्ट में आपको सारी चीजें व्यवस्थित chapter wise, concept wise, questions, MCQs, assertion reason, most important, सारी चीजें इतना बढ़िया तरीके से हम लोग आपको पढ़ाते हैं, एकदम आपकी लर्निंग को एनहांस करने के लिए, जो आपको कोई और चैनल फ्री में तो प्रोवाइड नहीं कर सकता, ये मेरी गारंटी है। ठीक है, तो करना क्या है, चैनल से जुड़े रहना है, फटाफट से सब्सक्राइब कर लो, फटाफट से आज की क्लास को लाइक शेयर कर दो, और चैनल को सब्सक्राइब तो खैर करनी है। ठीक है, तो बस चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। और आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि हम आगे का जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो आपके लिए क्या होगा। ठीक है, उससे मैं आपको बस एक छोटा सा इंट्रोडक्शन देने वाली हूँ इस टॉपिक में, क्योंकि ये सारे टॉपिक जो आज मैं पढ़ाऊंगी, ये मतलब बेसिकली ये जो टॉपिक है इसके अंदर जो चीजें हैं ये सब कुछ आपके थर्ड चैप्टर में कवर हो चुकी हैं डिटेल में। ठीक है, सारा कुछ डिटेल में पढ़ा चुकी हूँ मैं, लेकिन फिर भी आज इसका मैं जस्ट इंट्रोडक्शन लेकर आई हूँ। थोड़ा सा मैं आप लोगों को एक बार और बताऊंगी सो that कि आपका माइंड एकदम ब्रश अप हो जाए, क्योंकि थर्ड चैप्टर पढ़े हुए टाइम हो गया है ना, फोर्थ पर आ गए तो भाई आप भूल गए होगे तो कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग दोबारा एक बार रिवाइज कर लेंगे तो आपको कोई समस्या नहीं आएगी। So as you know my dear class 12 commerce students कि हम क्या पढ़ रहे हैं, इलेवन सॉरी ट्वेल्थ का अकाउंट्स पढ़ रहे हैं, जिसमें जो हमारा चैप्टर है कौन सा चल रहा है, चैप्टर नंबर 4, जिसका नाम है admission of a partner. कि भाई जब पार्टनर का पार्टनरशिप में एडमिशन होता है तो क्या तमाम चीजें होती हैं, क्या कंडीशंस होती हैं, क्या एडजस्टमेंट, क्या अकाउंटिंग का काम, क्या वर्क होता है, सारी चीजें everything we are going to cover in this particular chapter. तो आ जाइए आज का टॉपिक देख लीजिए।
आज का टॉपिक होने वाला है adjustment required on admission of a partner. देखो मेन बात यही आती है, मेन जो आपको पूरा एक्सरसाइज के क्वेश्चन करने हैं, न्यूमेरिकल क्वेश्चंस करने हैं, वो यहीं पे करने हैं, जिसका नाम है adjustment required on admission of a partner. की भाई देखो, मैंने आपको हमेशा बोला है, अभी जो मतलब फोर्थ चैप्टर से जब से क्लासेस चल रही है हमारी, हर क्लास में बोलती हूँ कि बोलना तो आसान है कि पार्टनर का एडमिशन हो गया, पर उसके पीछे काफ़ी सारी तिकड़म, काफ़ी सारे एडजस्टमेंट, काफ़ी सारी अकाउंटिंग का काम, अकाउंट्स में बहुत सारी चीज़ों को चेंज करना पड़ता है, नए अकाउंट्स बनाने पड़ते हैं, दोबारा से रिवैल्यूएशन करना पड़ता है, दोबारा से रेशो को चेंज करना पड़ता है, दोबारा से एग्रीमेंट बनाने होते हैं। भाई बहुत सारे काम, बहुत सारे काम होते हैं जो सिर्फ थ्योरेटिकली बोलकर या थ्योरेटिकली एग्रीमेंट बनाकर नहीं होते। अकाउंटिंग में चीज़ों को भी हमें चेंज करना पड़ता है, जो कि एक अकाउंटेंट के लिए काफी सिरदर्द हो जाता है, ठीक है। लेकिन नहीं होगा यदि आप यहाँ पे पढ़ लोगे तो ये सब कुछ ईजी हो जाएगा, एग्जाम भी अच्छा खासा निकल जाएगा और आगे अकाउंटेंट बनोगे तो भी भाई काम आएगा, आप ही का फायदा है, ठीक है। तो फिर आ जाइए, क्लास को बढ़िया तरीके से स्टार्ट करेंगे, लाइक शेयर करते हुए। आई होप सभी स्टूडेंट्स ने कर ही दिया होगा। तो फिर देखो आज हम क्या पढ़ेंगे, जो भी एडजस्टमेंट्स हैं उनको मैं आपको पूरा बताने वाली हूँ, क्या क्या एडजस्टमेंट्स होते हैं। तो शुरू करें तो फिर आ जाओ भाई, जल्दी से आ जाओ, हम लोग फटाफट से सारे एडजस्टमेंट को स्टार्ट करेंगे। ओके, तो चलिए हम ले लेते हैं बढ़िया वाला कलर पेन के लिए। चलिए, so the adjustment required on admission of a partner, की जब एक पार्टनर का आप एडमिशन कर रहे हो तो क्या क्या एडजस्टमेंट करोगे। तो भाई देखो, ये जितने भी एडजस्टमेंट है ना, आपको जितने भी दिख रहे हैं वन टू थ्री फोर और आने वाले जितने भी आगे के हैं, ये सारे मैं आपको एक अलग अलग क्लासेस में डिटेल में पढ़ाऊंगी। यहाँ मैं बस आपको एक पूरा फुल इंट्रोडक्शन लेकर आई हूँ, है ना। एक पूरा फुल इंट्रोडक्शन जब मैं आपको यहाँ पे दे, मतलब फुल इंट्रोडक्शन मतलब ब्रीफ में इन सभी का इंट्रोडक्शन दे दूंगी, ब्रीफ में एक बार सबको समझा दूंगी। देखो दो चीजें ध्यान रखो, ये जो जितने भी एडजस्टमेंट है ना, पहली चीज ये सब हम चैप्टर नंबर थ्री में पढ़ चुके हैं, सारे हमने चैप्टर नंबर थ्री में पढ़ लिए हैं। तो अब यहाँ पे आपको ज्यादा डीप में पढ़ने की जरूरत नहीं है, बस अब आपको थोड़ा थोड़ा सा इंट्रोडक्शन लेना है, लेकिन क्वेश्चन पूरे करेंगे, क्वेश्चन में कंजूसी नहीं रखेंगे, है ना। कॉन्सेप्ट में भी कंजूसी नहीं रखेंगे, कॉन्सेप्ट का भी मैं आपको दोबारा से रिवीजन कराऊंगी। देखो है तो वैसे ये सारे टॉपिक थर्ड में ऑलरेडी पढ़ लिए हैं, बट फिर भी मैं आपको रिवीजन कराऊंगी, पहली चीज। दूसरी चीज, एक्सरसाइज के तो सारे क्वेश्चन कराऊंगी। देखो एक्सरसाइज ऑलरेडी थर्ड में कर चुके हैं, लेकिन फोर्थ की एक्सरसाइज अलग है क्योंकि ये एडमिशन से रिलेटेड है भाई, ये एडमिशन ऑफ पार्टनर से रिलेटेड है, तो क्वेश्चन अलग है, एक्सरसाइज अलग है, तो वहां एक भी क्वेश्चन आपका मिस नहीं होगा, वहां पूरे क्वेश्चन कराऊंगी जितने भी होंगे हमारे बुक्स में, वो मैं सारे क्वेश्चन आपको कराऊंगी, पहली चीज, ठीक है। अब ये टॉपिक क्योंकि आपके थर्ड चैप्टर में पहले से कंप्लीट हो चुके हैं, तो यहाँ पे हम लोग इसका पहले हर एक टॉपिक का इंट्रोडक्शन देखेंगे सेपरेट सेपरेट क्लास में। यहाँ मैं एक साथ आपको ब्रीफ इंट्रोडक्शन दे रही हूँ, फिर एक एक टॉपिक का आपका सेपरेट क्लास रहेगी, एक एक हर एक टॉपिक की सेपरेट, जैसे कि इस टॉपिक की एक सेपरेट जाएगी, इसकी एक अलग क्लास रहेगी, इसकी अलग, इसकी अलग, तो सभी टॉपिक की ना अलग अलग क्लास रहेगी। ये मैं सोचना ये पूरे एक ही क्लास में पढ़ा दूंगी, इतना आसान नहीं है क्योंकि ये सारे टॉपिक्स आपके बड़े बड़े हैं।
ठीक है। तो सभी क्लासेस में मतलब हर एक टॉपिक के लिए अलग क्लास रहेगी, कॉन्सेप्ट की अलग रहेगी और एक्सरसाइज के क्वेश्चंस की अलग रहेगी, है ना। एक्सरसाइज के लिए हम अलग करेंगे क्लास, वहां पे फिर हम कॉन्सेप्ट नहीं, कॉन्सेप्ट पहले समझेंगे, एक्सरसाइज की क्लास फिर हमारी बाद में होगी। और हो सकता है कि एक्सरसाइज की दो तीन क्लास लेनी पड़े क्योंकि ज्यादा क्वेश्चंस हैं और ये सभी टाइम कंज्यूमिंग वाले क्वेश्चंस हैं, ऐसा नहीं है दो पांच मिनट में हो गया, है ना। तो जहां पे मुझे लगेगा टाइम कंज्यूमिंग, जहां पे मतलब टाइम कंज्यूमिंग ज्यादा हो रही है क्वेश्चन में, तो हम उसको दो तीन पार्ट में ले जाएंगे। तो कहीं समस्या नहीं है, एक्सरसाइज के क्वेश्चन भरपूर रहेंगे आपके लिए, सारी चीजें रहेंगी, कॉन्सेप्ट भी मैं आपको रिवाइज कराते जाऊंगी। बस यहाँ पे पहले एक ब्रीफ में इंट्रोडक्शन दे रही हूँ, फिर एक एक टॉपिक को उठाएंगे, एक एक क्लास में कवर करते हुए चलेंगे। क्लियर, समझ गए? तो फिर आ जाओ। पहला जो एडजस्टमेंट होता है जब पार्टनर का एडमिशन हो रहा है उस टाइम पे जो सबसे पहला एडजस्टमेंट है या जो सबसे पहला काम है वो कौन सा होता है भाई? वो होता है कि क्योंकि हमें मालूम है हम क्या कर रहे हैं, प्रॉफिट शेयरिंग रेशो को चेंज करेंगे, नया पार्टनर आ रहा है, पुराना रेशो खत्म, पुराने एग्रीमेंट खत्म, नया एग्रीमेंट बनेगा जिसमें सबसे पहला काम क्या करना, चेंज करना पीएसआर को, that is profit sharing ratio को चेंज करना, जिसके लिए हमें दो रेशो चेंज करने होते हैं या दो रेशो हम निकालते हैं, है ना। दो रेशो का कैलकुलेशन होता है। सबसे पहले हम क्या देखते हैं, सबसे पहले न्यू रेशो देखते हैं। क्यों देखते हैं न्यू रेशो? क्योंकि पुराने पार्टनर थे, पुराना रेशो था, नया पार्टनर आ रहा है तो नया रेशो बनेगा, ठीक है। तो हम सबसे पहले क्या देखेंगे, न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशो क्या रहेगा, क्योंकि भाई पहले जो रेशो था वो किन के बीच था भाई, वो था पहले ए और बी के बीच, अब किसके बीच बनेगा, ए बी और सी के बीच, है ना। पार्टनर्स के नाम है, कंफ्यूज मत तो A B madam A B C D क्यों पढ़ाने लगी, पार्टनर के नाम है ए पार्टनर बी पार्टनर। अब कौन हो गया, ए पार्टनर बी पार्टनर और सी पार्टनर। तो अब एक नया रेशो बनेगा, पहली चीज, पहला काम। दूसरा काम क्या, इनका सेक्रीफाइस रेशो भी निकालेंगे। सेक्रीफाइस किसका, इन दोनों का सेक्रीफाइस निकालेंगे। क्यों निकालेंगे? क्योंकि इन दोनों ने अपने शेयर में से थोड़ा थोड़ा कुर्बान करा है, थोड़ा थोड़ा सेक्रीफाइस किया है, जब जाके जितना इन्होंने सेक्रीफाइस किया उतना उठा के आपने सी को दे दिया, ठीक है। तो सी को तो गेन हो गया, परंतु सेक्रीफाइस ए और बी ने किया। तो ये दोनों रेशो हम निकालते हैं। सबसे पहला एडजस्टमेंट हमारा यही होता है जब हम Admission of a partner करते हैं, तो यही हमारा सबसे पहला क्या होगा, एडजस्टमेंट। इसके लिए आपकी एक अलग से क्लास आएगी, ठीक है, इसकी हम डिफरेंट क्लास लेंगे, ठीक है। तो जो आपकी नेक्स्ट क्लास होगी ना, क्योंकि आज मैं आपको सबको ब्रीफ इंट्रोडक्शन दे रही हूँ, तो जो अगली क्लास होगी उसमें हम यही पहला टॉपिक उठाएंगे, ये वाला, यहीं से शुरू करेंगे क्योंकि सीक्वेंस में जाना है। तो ये पहला टॉपिक है, तो कल की क्लास में यही टॉपिक उठाएंगे। इसका पहले इंट्रोडक्शन दूंगी, कॉन्सेप्ट पढ़ाऊंगी पहले पूरे डिटेल में, उसके बाद क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगी। किससे रिलेटेड, पहले न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशो वाले क्वेश्चन कराऊंगी, फिर आपको सेक्रीफाइसिंग रेशो निकालने वाले क्वेश्चंस कराऊंगी, ठीक है, समझ गए। तो इस तरीके से डिटेल में हर एक चीज अलग-अलग पढ़ते हुए चलेंगे। फिर उसके बाद दूसरा एडजस्टमेंट हमें क्या करना पड़ता है, valuation and accounting of goodwill. मैंने वही बताया कि जो गुडविल है, जो नया पार्टनर है that is सी, जब ये आएगा फर्म में, इसको तो गेन हो रहा है प्रॉफिट पर, इसकी वजह से ए और बी को तो सेक्रीफाइस करना पड़ रहा है, तो इस वजह से फिर ये क्या करेगा, इसकी जो गुडविल में जो शेयर है उस पे इसे क्या करेगा, कंपनसेट करेगा, या क्या देगा, कंपनसेशन देगा।
इस गुडविल में से क्या देगा, कंपनसेशन देगा। किसको देगा, ए और बी को देगा, ठीक है। किसको, ए और बी को कंपनसेशन देगा, क्योंकि ए और बी ने जब जाके सेक्रीफाइस किया तब जाके सी को शेयर मिला, राइट। तो उस तरीके से कैसे गुडविल, क्योंकि देखो क्वेश्चन में हमने देखा है ना थर्ड चैप्टर में, या तो गुडविल डायरेक्टली दी हुई, दी रहती है तो हम कर देते हैं सेक्रीफाइसिंग और गेनिंग में उसका रेशो निकाल देते हैं गुडविल का, लेकिन यदि नहीं दी होती तो हमें क्या करना होता है डियर स्टूडेंट्स, हमें फिर करना होता है वैल्यूएशन, मतलब कैलकुलेशन ऑफ गुडविल। नहीं दी पर हमने सेकंड चैप्टर में गुडविल वाले चैप्टर में गुडविल को निकालना, कैलकुलेशन करना सब सीखा हुआ है सेकंड चैप्टर में, राइट। तो वहाँ पे हमने देखा है सभी मेथड से गुडविल कैसे निकलती है। तो क्वेश्चन में आपको कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन ऐसी दी होगी जिससे आप गुडविल कैलकुलेट कर सकते हो और फिर कंपनसेशन कितना क्या होगा वो सेक्रीफाइसिंग और गेनिंग रेशो में आप डिसाइड कर सकते हो। फिर वो हमारे पास थर्ड एडजस्टमेंट क्या होगा, एडजस्टमेंट ऑफ गेन जैसे कि प्रॉफिट या फिर loss from revaluation of asset and reassessment of liability. फिर ये अगला टॉपिक रहेगा जो सेपरेट क्लास में जाएगा, जहाँ पे हम क्या देखेंगे कि क्या होगा, एडजस्टमेंट करना पड़ेगा ना, यदि प्रॉफिट हुआ है लॉस है, कब कब भाई, जब आपने रीवैल्यूएशन बनाया होगा ना, रीवैल्यूएशन अकाउंट जब बनाते हो असेट और लाइबिलिटी का रीअसेसमेंट करने के लिए हम क्या बनाते हैं, रीवैल्यूएशन अकाउंट, रीवैल्यूएशन अकाउंट हम बनाते हैं, है ना। तो जब हम रीवैल्यूएशन अकाउंट बनाएँगे तो हम क्या देखते हैं, इंक्रीज है असेट में, डिक्रीज है असेट में, लाइबिलिटी में इंक्रीज या डिक्रीज है, या कोई अनरिकॉर्डेड असेट या लाइबिलिटी तो नहीं रह गई। तो इस तरीके की चीजें दोबारा से असेट और लाइबिलिटी की दोबारा से एक नई वैल्यू, एक नए अमाउंट पे हम क्या बनाते हैं, एक नई बैलेंस शीट बनाते हैं, जिसके लिए पहले हमें क्या बनाना पड़ता है, रीवैल्यूएशन, जिसमें हम ये शो करते हैं कि हमारे असेट और लाइबिलिटी में कहाँ कितना कितना कौन से असेट और कौन सी लाइबिलिटी में कितने अमाउंट का बदलाव चेंज आया है। कुछ असेट इंक्रीज हो गए, कुछ डिक्रीज हो गए, कुछ लाइबिलिटी इंक्रीज डिक्रीज हो गई, या कोई रह गई थी लाइबिलिटी, कोई रह गए थे असेट रिकॉर्ड करना, तो उनको रिकॉर्ड करते हैं रीवैल्यूएशन अकाउंट में, राइट। तो उसका एडजस्टमेंट होगा, उसका फिर बैलेंसिंग फिगर निकलेगा, तो उस रीवैल्यूएशन अकाउंट में या तो प्रॉफिट निकल के आएगा या लॉस निकल के आएगा, जो कौन डिस्ट्रीब्यूट करेगा भाई, पुराने पार्टनर करेंगे, ठीक है ना, क्योंकि अब नया आएगा, नया पार्टनर जब आएगा तो चीजें नई अकॉर्डिंगली शुरू हो जाएँगी। तो अभी तो ये सब पुराना है, पुराने असेट पुरानी लाइबिलिटी है, तो इसके आने से पहले ही ए और बी क्या करेंगे भाई, इसके आने से पहले ही सब बांट लेंगे, फिर जब ये आएगा तो फिर नई चीजें चालू हो जाएँगी, फिर नई तरीके से चीजें रिकॉर्ड होंगी, ठीक है। तो ये थर्ड एडजस्टमेंट है जो आपका Admission of a partner के टाइम आप करते हो। Then we have fourth adjustment, that is adjustment of deferred revenue expenditure या फिर एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस भी हम कहते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, आप लोगों को मैं सजेस्ट करूँगी कि ये जो आपका टॉपिक है ये मैंने चैप्टर नंबर थ्री में बहुत डीपली इसको मैंने पढ़ाया है, बहुत डीपली मैंने आपको विद एग्जाम्पल विद पूरी ट्रिक की मतलब साथ हर एक चीज के साथ मैंने ये वाला टॉपिक पढ़ाया है डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर का, क्योंकि स्टूडेंट्स को काफी कंफ्यूजन होती है इसमें, फिक्टिशियस असेट, एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंस और ये डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, ये आपका सेपरेट एक टॉपिक बना हुआ है थर्ड चैप्टर में, राइट। वही सेम टॉपिक यहाँ पे रिपीट है और लेकिन क्वेश्चंस अलग है। तो यहाँ पे हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे इससे रिलेटेड और थोड़ा सा एक ब्रीफ में इंट्रोडक्शन भी लेंगे जब मैं इसकी सेपरेट क्लास लूंगी, ठीक है। तो इससे रिलेटेड भी एडजस्टमेंट हम लोग करते हैं, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मान लो कि कोई ऐसा एक्सपेंडिचर है जैसे कि डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है या एडवर्टाइजमेंट वाला कोई एक्सपेंडिचर है, तो क्योंकि ये पुराना एक्सपेंडिचर है तो पहले ही ए और बी क्या करेंगे, इसको आपस में, इस खर्चे को, इस एक्सपेंडिचर को आपस में बांट लेंगे न्यू पार्टनर के आने से पहले। किस रेशो में? ओल्ड रेशो में, है ना। सारा काम अभी कहाँ होगा? ओल्ड रेशो में होगा। क्लियर, समझ गए? तो ओल्ड रेशो में इस तरीके का यदि कोई एक्सपेंडिचर है तो वो पार्टनर क्या करेगा, उसको डिस्ट्रीब्यूट कर लेंगे आपस में, क्योंकि एक खर्चे ये लॉस ही है एक तरीके, मतलब, अ, एक्सपेंस है, एक्सपेंडिचर है, तो ये ए और बी दोनों क्या कर लेंगे, इसको आपस में बियर करेंगे। क्लियर? तो यहाँ तक के एडजस्टमेंट हो गए फोर, टोटल फोर हो गए, राइट। ये जो डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है इसके हम क्वेश्चंस भी देखेंगे, मीनिंग भी देखेंगे, पर यदि पूरा आपको अच्छे से डिटेल में समझना है तो चैप्टर थ्री में इसका ऑलरेडी वीडियो बना हुआ है, आप उसको देख सकते हो। मैं आपको, अ, रिफर करूंगी कि आप एक बार वो जरूर देख लेना, ठीक है। वैसे तो इसका टॉपिक मैं लेकर आऊंगी, पर वहां हम क्वेश्चंस करेंगे। टॉपिक यदि डिटेल में समझना है तो थर्ड चैप्टर पे आपको जाना होगा। क्लियर? वैसे यदि पढ़, क्योंकि वैसे तो पढ़ते हुए आए होगे ना मेरे साथ, थर्ड चैप्टर में मैंने पढ़ाई दिया है तो वैसे तो पढ़ा ही होगा आपने, कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तो टोटल फोर हो गए एडजस्टमेंट। अब आगे के देखें, क्या देखें आगे के, तो पहले लाइक शेयर कर दो जल्दी से, फटाफट लाइक शेयर कर दिया करो जल्दी जल्दी। फिर हम पांचवा वाला देखेंगे, फिफ्थ वाला एडजस्टमेंट। क्लियर? लाइक शेयर कर दिया सभी ने पक्का? तो फिर आ जाओ भाई फिफ्थ वाले पे देख लेते हैं, फिफ्थ एडजस्टमेंट क्या दिया है। तो देखो भाई फिफ्थ एडजस्टमेंट है एडजस्टमेंट ऑफ रिजर्व, एक्यूमुलेटेड या undistributed profit and loss. Again इसकी भी सेपरेट चीजें रहेंगी, सब कुछ हम लोग सेपरेट डिफरेंट क्लास में देखेंगे, जहां पे हम क्या कर रहे हैं, यदि बिजनेस में, यदि बिजनेस में फर्म के पास कोई ऐसा रिजर्व था या कोई अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट एंड लॉस था जो ऑलरेडी था, पहले से ही बिजनेस में ऑलरेडी रखा हुआ है प्रॉफिट, जैसे मैंने बताया था पिछली के पिछली क्लास में बताया था शायद कि यदि हम लोग क्या करते हैं बचपन में, हमारी आदत होती है, अभी भी है वैसे तो, मेरी तो है आदत कि हम लोग क्या करते हैं, जब भी कजिन लोग सब इकट्ठे होते हैं भाई बहन, तो क्या करते हैं, कोई यदि बाहर गया हुआ है, कोई भाई बहन बाहर गया है और यदि घर में कहीं से चॉकलेट आ गई, कहीं से आइसक्रीम आ गई, तो हम वो भाई, भाई बहन के आने से पहले ही उस चॉकलेट को, उस आइसक्रीम को निपटा देते हैं ताकि वो आए उससे पहले सब खत्म कर दो। वैसे ही यदि कोई नया पार्टनर आने वाला है तो उसके आने से पहले भाई कोई भी यदि रिजर्व में पैसा पड़ा हुआ है तो पुराने पार्टनर ऑलरेडी जो है वो आपस में बांट लें सी के आने से पहले। सिमिलरली यदि कोई प्रॉफिट है, कोई लॉस भी है, तो सी के आने से पहले भाई सब कुछ बांट बूट के खत्म करो, है ना।
बचपन में भी यही करते थे, कोई भाई बहन मेरा बाहर जाता था, सभी कजन्स घर में हैं, तो क्या करते थे, उसके आने से पहले सब कुछ बांट बूट के खत्म कर दिया, सो that उसको कुछ भी ना मिले, सारा कुछ क्या करें हम आपस में ही शेयर कर ले, है ना। उसको कुछ नहीं देने के चक्कर में हम आपस में क्या करते थे, हम आपस में सब कुछ शेयर कर लेते, भाई जो भी चॉकलेट रखी है अपन ही खा लेते हैं यार, जो भी आइसक्रीम रखी है अपन ही खा लेते, उसके आने से पहले उसको पता ही नहीं लगेगा, ठीक है। तो यहाँ भी यही करना है, सी वाला जो पार्टनर है उसके आने से पहले यदि कोई रिजर्व है तुरंत बांट लो, ए और बी मिलके बांट लेंगे, प्रॉफिट भी है तो भी ए और बी मिलके बांट लेंगे। क्लियर? कोई दिक्कत कोई परेशानी? ये हो गया हमारा फिफ्थ वाला adjustment. Then we have adjustment number 6। तो 6 वाला क्या बोल रहा है, adjustment of capital on the basis of new profit sharing ratio if so agreed. ठीक है, तो यदि क्वेश्चन में वैसे बेसिकली हम क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ही चलते हैं, यदि क्वेश्चन में ऐसा कुछ दिया है कि उनको उनकी कैपिटल का आने वाले टाइम पे कुछ दूसरे तरीके से एडजस्टमेंट करना है तो वो भी हम डिसाइड करेंगे, है ना, जिसको हम क्या बोलते हैं, एडजस्टमेंट करना कैपिटल की। जैसे कि जो न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशो होगा उसमें होता है, क्योंकि अब एडजस्टमेंट होगा। अब इस कंडीशन में आपको तीनों पार्टनर होते हैं कंसिडर, ए बी और सी तीनों को लेके चलेंगे। अभी तक के केसेस में सारा काम बस ए और बी का रहता था, क्योंकि सी तो अभी तक आया ही नहीं है ना, सी तो अभी तक आया ही नहीं था, तो सारा काम ए और बी में हो रहा था अभी तक का। पर इस वाले केस में सी भी इंक्लूडेड हो जाएगा, क्योंकि क्या हो गया, अब कैपिटल का एडजस्टमेंट होगा, क्योंकि सी आया है तो कैपिटल लेके आया है। जो तो अब जो सी कैपिटल लाया है और ऑलरेडी ए और बी के तो कैपिटल है ही फर्म में, तो अब तीनों की कैपिटल मिलके फिर आप क्या करते हो, उसको न्यू रेशो के हिसाब से क्या करते हो, कंसीडर करते हो कि यार अब जो कैपिटल रहेगी वो हम न्यू रेशो के हिसाब से कंट्रीब्यूट करेंगे। क्लियर? तो न्यू रेशो के हिसाब से जब हम कैपिटल को कंट्रीब्यूट करते हैं तो हमें क्या करना पड़ता है भाई, उसके लिए एडजस्टमेंट करना होता है। ये वैसे तो थर्ड चैप्टर में हम लोग ने सीख लिया है ना, थर्ड चैप्टर का लास्ट वाला ही टॉपिक था, अभी जस्ट सीखी, मतलब मैंने जस्ट जो पहले हमारी क्लासेस थी, लास्ट क्लास जो थी adjustment of capital, क्योंकि लास्ट टॉपिक था ये, ठीक है। तो ये तो याद होगा, अभी इसको करे हुए ज्यादा टाइम तो हुआ नहीं है ना, अभी इसकी क्लास आई थी कुछ दिन पहले ही, ठीक है ना। तो ये हो गया हमारा क्या, adjustment of capital on the basis of new profit sharing ratio, जहां पे हम क्या बोल रहे हैं कि इन दोनों की तो पहले से ही कैपिटल थी बिजनेस में, अब इसकी भी आ रही है, तो ये जो अब कैपिटल हो रही है हम सोचते हैं कि यार अब इसको हम न्यू रेशो में कर दें, जो भी न्यू रेशो होगा तीनों में डिसाइड, उसमें यदि आप एडजस्टमेंट करना चाहते हो तो फिर हमें adjustment of capital करना होता है, राइट। फिर अब हम क्या करेंगे, ये जितने भी आपके 6 एडजस्टमेंट हो गए, जितने भी 6 एडजस्टमेंट है ये सारे हम करते हैं कब, Admission के टाइम। Admission के टाइम में सभी एडजस्टमेंट होते हैं। अब देखो ये सभी एडजस्टमेंट आपके अलग-अलग सेपरेट क्लास में जाएंगे, मैं अगेन बोल रही हूँ, दोबारा एक बार बोल चुकी हूँ, दोबारा बताऊंगी। ये सभी के सेपरेट सेपरेट क्लासेस जाएंगी अलॉन्ग विद एक्सरसाइज। एक्सरसाइज के अलग क्लास होगी, कॉन्सेप्ट की अलग क्लास होगी। पहले सब कॉन्सेप्ट एक एक करके कॉन्सेप्ट देखेंगे और उसी के साथ एक्सरसाइज भी हम लोग लेते जाएंगे। तो टोटल 6 टाइप के एडजस्टमेंट है जो हम कवर करेंगे इस पूरे चैप्टर में, बस यही करना है, ठीक है ना। इस पूरे चैप्टर में यही एडजस्टमेंट है, क्योंकि भाई ये वही एडजस्टमेंट है जो आपके एडमिशन के दौरान हो रहे हैं, तो ये सबको पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है, सबको हम लोग सेपरेटली कवर करेंगे, राइट। तो इनको हम लोग डिस्कस करेंगे अब डिटेल में हमारी अलग-अलग सेपरेट सेपरेट क्लास में। तो अब क्या करेंगे, आज की क्लास को यहीं तक रखते हैं। इन सबको डिस्कस करने के लिए आपको हर एक सेपरेट क्लास में ज्वाइन होना पड़ेगा, स्टे ट्यून रहना पड़ेगा मेरे साथ में, यही हमारे चैनल पर Magnet Brains में तो डेली आपको रहना पड़ेगा, आना पड़ेगा, सो that हम एक एक करके कॉन्सेप्ट को उठाएँ, एक एक करके टॉपिक उठाएँगे और शुरू करेंगे। तो आपका जो पहला टॉपिक रहेगा, मैंने वही बताया, पहला वाला लेंगे कल की क्लास में। कल की जो क्लास रहेगी, इसकी नेक्स्ट जो क्लास रहेगी उसमें हम पहला टॉपिक उठाएँगे, इसका पहले कॉन्सेप्ट डिस्कस करेंगे और फिर इससे रिलेटेड एक्सरसाइज की क्वेश्चंस अलग से उसके बाद की क्लास में करेंगे। तो क्या करना है, अगली क्लास में दोबारा जुड़ना है, सभी को आना है, क्योंकि हमारा टॉपिक ये जो है इसको हम लोग शुरू करेंगे, राइट। क्योंकि वन बाय वन हमें टोटल सिक्स टाइप के एडजस्टमेंट सीखने हैं, है ना, टोटल सिक्स एडजस्टमेंट सीखने हैं। तो कल सबसे पहला उठाएँगे और इस पे चर्चा करेंगे कल की क्लास में। Clear? So this is enough for today's class dear students. I hope you like, you enjoy today's class. आपको सभी को सारे एडजस्टमेंट का थोड़ा थोड़ा मैंने आपको जो ब्रीफ इंट्रोडक्शन दिया ये समझ आया होगा। ब्रीफ में इंट्रोडक्शन क्यों दिया, क्योंकि ये सारे एडजस्टमेंट थर्ड चैप्टर में मैंने डिटेल में आपको पढ़ा दिए हैं, है ना। अब यहाँ पे भी मैं लेकिन सेपरेट क्लास लेके एक बार आपको रिवाइज कराऊँगी और फिर क्वेश्चंस तो पूरे करेंगे हम। ओके सो डियर स्टूडेंट्स, आज की क्लास में इतना ही। अब दोबारा से कल की क्लास होगी जहाँ पे पहला एडजस्टमेंट उठाएँगे और उस पर डिटेल में चर्चा करेंगे। ओके, तो आपको जुड़ना है हमारे अपने चैनल Magnet Brains पर, जो आपको प्रोवाइड करता है हंड्रेड परसेंट फ्री और क्वालिटी एजुकेशन इंग्लिश मीडियम के लिए केजी से लेकर ट्वेल्थ तक के कोर्स अवेलेबल है, हिंदी मीडियम के लिए सिक्स्थ से लेकर ट्वेल्थ तक कोर्स अवेलेबल है, CBSE के साथ अदर स्टेट बोर्ड के कोर्स अवेलेबल है, जैसे कि Delhi, Bihar, UP, MP, Rajasthan board, Vedic maths, crash course, spoken English वाले कोर्सेज भी हम आपको प्रोवाइड करते हैं। ई बुक्स या नोट्स का बेनिफिट लेना है तो link is given in the description box यहाँ पे, तो आप जाइए और चेक कीजिए इसे अभी, और आप इसको भी अवेल कर सकते हैं। क्लासेस कहाँ से देखें तो यूट्यूब चैनल है भाई, पूरी प्लेलिस्ट हर सब्जेक्ट की सारी चीज़ें आपको मिल जाएँगी यूट्यूब चैनल पर, या फिर हमारा मोबाइल का ऐप डाउनलोड कर लो, या फिर वेबसाइट पर भी जाके आप सारी चीज़ें फ्री ऑफ कॉस्ट में देख सकते हैं। सब्सक्राइब जरूर कर लेना चैनल को। आज की जो हमारी क्लास थी इससे ज़रूर से ज़रूर सभी क्या करेंगे, लाइक शेयर करेंगे, तो भाई लाइक शेयर करना किसी को नहीं भूलना है, सब्सक्राइब तो सभी को करना है, जाते जाते क्लास को लाइक भी करना है। और अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जैसे कि YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp, तो यहाँ पे भी हमसे जुड़े रहने के लिए हमें ज़रूर से ज़रूर फॉलो करें। सो मिलेंगे डियर स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए, कीप लर्निंग।